हेलो गाइज, वाट्स अप, कैसे हो यार, जिया न रुही के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था, कि रुही जो होती है, वो जिया के कमरे में जाती है, और जिया जो होती है, वो कपड़े बदल रहे होती है न, तो वो ऐसे देख करके, जिया को कहती है कि तुम तो किती करे तो तुम्हें तमीज नहीं हैं तो जिया को काफी गुस्सा आ जाता है वो गुस्से में कहती है कि जितनी स्पीर से तुम कही हूँ न बटा उतनी ही स्पीर से मेरे पास वापस भी आओगी देख लेना तो उसके बाद जिया जो होती है वो नीचे चली जाती है और सब के साथ बैठ जाती है तो इतने मेरे रुवी जो होती है वो अपने घर पे फोन करने के बाद आ जाती है और बोलती है कि मेरे पापा ने भी कहा दिया ना कि एक रिक करती है जब तक शादी है मैं रुख सबती हूँ तो जो अकाश होते हैं यह हुई ना बात यार दूस्त वाली देखा तुम्हारे मामी भापा भी मान गए क्योंकि उन्हें भी पता है शादी जैसा फंक्शन है यार इंजॉय करते हैं बच्चे और बच्चे ही तो इंजॉय करते हैं सिर्फ तो उसके बाद जो अकाश होता है वो कहता है कि चलो अब यह तो हो गया हम हमारी बैचलर पार्टी का क्या करें तो अकाश के ममी भापा कहते हैं कि बेटा सोरी लेकिन तुम बैचलर पार्टी नहीं कर सकते ना तो वो बोलता है पर ममी तो उसके ममेबबब बोलते हैं कि नहीं बटा बैचलर पार्टी नहीं हो सकती तो जिया कहती है कि अंटी क्यों नहीं हो सकती तो वो बोलते हैं कि नहीं बटा एक्चली हमारे गुरू जी ने मना किया है ना रम इसले concept Men कर रहें लेकिन प्रूण में परफीला से बना रहे हैं जिया उती के प्रूपर कुछ काई दैनिया करे इसके था है गुआ होता है जिया का तया सब कम्सक्शक काम के चाहिए को मुझे सब दोग दों किया तो दो 역시 मत आखने ऐन तो जिया कहती है कि साथ में तो आकाश कहता है हाँ तो क्या हुआ तो मैं तो ऐसे कहा है जोसे अजनवी होना है इक दूसरे के लिए तो रुही जो होती है वो मन में सूसती है कि हाँ ये बात तो सही कह रहा है और कैसे समझाए तुझाए तुझा है अजनवी ही तो हैं एक दूसरे ग्यालिए लेकिन क्या कर अब तो जाना पड़ेगा तो उसके बाद जिया जो होती है वो रूही को उसके घर चोड़ देती है और पूरी रास्ते वो उससे कुछ नहीं कहती है तो रूही को लगता है कि यार ये तो कुछ साधा ही सीरियस है लेकिन डूही का menor लग रहा तो नों, वह कोशिश करती है कि यार ये बोले बोले बोले, लेकिन कुछ नहीं को बोलती, तो उसके बाद जीया जोती होती है वह ठुलार कर देती है और उस लास्त में कहती हैं अपने अपने लग जा ना क्योंकि तुम्हारे पसंद नी होगा और तुम साथ जाने की बात करती हो तो Christus, तभी तो कह ay रहे हो अपने है आप आ जाना उसके बार जीया होती है, वह अपने घर चले जाती है उस जोग ओते है वह अगाशक घर जाता है तो गळ्ती से ही और सेमध में पहुछ जाते है तो जी है जो होती है वो रुह को देखती है और जिस न गयामत के उड़ानी है यार ये अपने कलेक्षन में से सबसे बैस्त कलर जोज करके आई है और मेरा फिफरेट जी आपने आपको सब्हाल यार तुझे हरना नहीं है कम से कम इस गेम में तुम बिल्कुल नहीं आना ना कंट्रोल यूर्सेल कंट्रोल तो रुई जो होती है वो देखती है न की जी उसके तरफ ऐसे बड़ी प्यार बड़ी नजरों से देखती है तो रुई जान बुचके उसके पास जाती है कि हेलो मैम क्या ये मिस्टर अगाश का घर है तो जी आज होती है वो बड़ी जोड़ जोड़ जासने लग जाती है कि हेलो मिस गर के अंदर आने के बार पता नहीं पूसते तुम तो वो कह रही हो कि मंदिर में आगे पूसती हो बगवान का है बगवान का है तो रुई जो होती हो कहती है मुझे मालू है बस आप से कनफॉम कर रहे थी लेकिन आप तो पैदाईशी बद्तमीज लगती है बद्तमीज ही आती है आपको तमीज तो है नहीं बोलने की आप अपने लेंगविज को थोड़ा समाल की रखिए पर लास्ट टाइम में आपने मुझे करेक्टर लेस काता हूँ आप बद्तमीज कह रही है और मुझे तमीज नहीं बोलने की अगर मैंने मेरे तमीज जोड़ी ना तो देख ले ना तो रूही जोगती हो कहती है तमीज तो आप में वैसे भी नहीं है पहले तमीज नहीं थी और अप लगते सेंसर भी उमर नहीं है और कॉमन सेंस तो आप में बिल्कुल नहीं है वैसे आज कल कॉमन सेंसर हम बहुत कॉमन हैं लेकिन आपके अंदर तो वह कमन लगता भी नहीं है, तो जिया कहती है, वाट, तुम ये कैसे कह सकती हो, तो रूइज पहते है, जिस टाइब से और रास्तारोग रखा है, उसे साथ से तू कह सकती हूँ, तो जिया कहती है, मैं तुम आई थी मेरे पास, मैं तुम्हार पस नहीं थी, तुम्हें एड्रस जानना था, मैंने कहां रास्ता रुगा, तुम्ने मेरा टाइम बेस्ट किया, तुरुई कहती है कि, मैडम मैडम मैडम, आपको थोड़ी सी गलत फैमी हो रही है, फिलाल इतनी वगवास करने के बाद, आप मेरा टाइम आपको वो तो दिखी नहीं तो उसके बाद रूई हूँ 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 ज़र शरस लग जाती है ति यह लड़की कितनी नोटन की बहुत लगाज है न सिर्फ मुझे सताने के लिए कियामत बनगी आई है फिर लोग इसके पीछे पढ़ें ग बोडीकट समझ रखा इसने तो मुझे अपना लेकिन कुछ भी को यार आस तो जालिम जालिम धारी है मतलब कयामत धारी है आस तो जालिम तो उसके बाद ये लोग जी अंदर चले जाते हैं और वहां पर पोशने के बाद मतलब जो फंक्शन बगरा चल रहाता है उसे तो भी ने चाल अपने साथ और इनफेक्ट उसे ले ही जांना क्यूंकि उसके हात कावी शुव हैं और करने के आत लगना तो जरूरी होता है तो बैसे भी वह हमारे गर की बेटी के समानी है ना हमारी आगी अधानेThr剛剛 बेखा बैटी है वह ने आगिक्र रहाई गराली है रह तो वहाँ पर जाने के बाद रुही जो होती है न वो जिया से कहती है कि मैं आपको पता है कि हल्दी से कहलते भी है तो जिया कहती है कि पता है मुझे आफ्ट वर मैं भी हिंदू हूं कोई अधर उसमें तो हूँ नहीं और इंडिया में रहती हूं जो मुझे मालूम नहीं कि वैसे हो तो सच में अकडू हो बड्र के समकि तो जीया कहती है कि अगर मैं इतनी अकडि हूं तो तो मुझे मुझे बलाने की अंति ELLA हो तो बस अंटी ने कहा कि तुम्हें बला लूँ क्यों कि तुम्हें अपनी बेडि़ी मांनती है इसलिए वरना मैं और तुम्हें कोई जान से नहीं वैसे भी मुझे अपनी इसत बहुत प्यारी है और करेक्टर लेस्ट लोगों के साथ रहना तो बिल्कुल नहीं पसंद तो जिया उसे न गोर के देखती है कि तुमनों जो फिल करेक्टर लेस्ट कहा ना तो मैं मेरा सुः तो मैं तो लोगों कि एक चिली वैडस्ट कहती है न caveat कि आफ सिखेर कर लेस्चार ल्यारी करेख प्रवाज टाया मैं है करेक्टर साथ हं गो नहीं से उसक रख फाटल ए नहीं कोई हें तो रूए के लिक ये लेगार अपकल ने जाने टहां गई तो अलन डोए आपक किसी के नाम की हल्दी तो चड़ी होगी न आप पर जी आप मन में सुचते हैं कि यार किसी के नाम का तो पता नहीं तुम्हारे नाम की हल्दी तो चड़ नहीं है मुझे तो ऐसा सोच रही होती है और रुई को दिय करी होती है तो रुई समझ जाती है कुछ बन में शेतानी चल दिया है, तो रूवी कहती है, बेट, यह हमारी हल्दी नहीं है, यह काश के हल्दी है, ठीक है, तो इससे हम नहीं भोगे लेगा, आगई बात तुम्हारी समझ में, तो जीया कहती है, कि मैंने तुमसे कुछ कहां गया, कुछ कहां मैंने तुमसे, तो अभी मुझे इतना अच्छ थाई किसे तो बिलकुल नहीं सकते हैं तो रूही कहती है कि हां किया तो तुम सही रही हो वैल आपको जिसके नाम की हल्दी लगानी आप लगा लिजे या जिसके नाम की हल्दी आप पे छड़ेगी उसे महसूस कर लीजेगा मैं तो हल्दी लेकर जा रही हूं तो ऐसा बोलने के बाद रूही होती है वह पहां से हल्दी ले जाती है और उसके बाद सब लोग जो होते हैं और मतलब इंचोई कर रहे होते हैं तो जिया जो होती है उस साइट में मस्त होती है क्योंकि उसे सादा पसंद नहीं होता है हल्दी लेकिन जो रूह बनी हुई है तो नहीं कहल सकती हुआ तो थोड़े sad mood से ना अंदर के साथ जा रही होती है तो जिया देख लेती है कि यह sad है तो समझ जाती यह किसे मेरे साथ कहलना होगा तब ही तो जिया उसके पीछे पीछे जाती है और उसके ना जो ड्रेस होती है मतलब कि जो चुन्नी होती है उसे पकड़ लेती है तो रूही उसे देखती है और कहते है कि छोड़ो तो जिया कहते है कि क्यों छोड़ो तो रूही कहते है छोड़ो तो जिया ना उसकी चुन्नी को फिर इसे नाग पर अपनी नाग से लगती यह आए जाती है को पर इनन ऐफ son хот seas Ցड़ाती है तो जियए भी कोज आती है और जो हिस थूख जाती है कि यह झेल को थो यह है तो उसे कितनी कुछ हो रही होगी तो जिया भी कोज है कि जिया के पीछे जाती है आपको शू बना ही देता, तो रूही कहते है, कि हाँ हाँ, मुझे मालू मना, और मैं का अग्वाज आ रही थी, तुम आ रही थी, मेरी खेल, ठीक है, आगे बर तुम्हे सब में, तो जीह कहते है, ओअ, मेडम, उल्टा चोर खुतवाल को डटे, तो रूही कहती है कि इसमें चोर को तफाल वाली बात तो ही नहीं ना तो जीया कहती है वही तो तुमने खुदने मतलब ऐसा सैड सा मूझ बना रखा था तो मैंने सोचे मैं तुम्हें हल दे लेगा तुम क्या पता तुम खुश हो जाओ टो ど जीया सोतिया तो रूही कहती है कि मैं तुम्हें कोई गुर में लिएकिश est id ना मैं रिकाव कोई हैंता है शायओ जांद नहीं हो बहुत कुश हो फिर शाह बहुत जादा कुश हो तो रूही जो होती हो जो जो घूते हैं ज ole एक्शे बटा मैं भी तो लगाओंगी ना हिसा बराबर करने के लिए बराबर तो जिया कहती है कि हिसा भी बराबर करना है या पिर कुछ और इंटेंशन है तुमारा बेल मैं तुम्हें बता दूना कि एक अजनबी से दूरी रखनी जाहिए पता ने किसका इरादा कैसा हो और मैं तो वैसे ली में बत्तमीज हूं सडू हुँ अखुँ हुँ ऑक्रेक्टर लेस हूं तो गरेक्टर लेसं लोगों से तो बचके रहना जीए तो रूही जो होती हो छोटे है है अपत लोगा ठीक है तो मत बताओंगी तो उसके बाद रूही जोटे हुझ एनोडव Se Jija को हल्ति लगाती कि बंदी कितनी रॉमैंटिक है ना लेकिन शर्ट लगाती है मुष्स से कि मेरे बिना रह लीगी यह मैं इसके बिना ने रह सकती बिटा देखना हरा के रोंगी तुम्हे में तो ऐसे बुलन के बाद जीया भी चल जाती है वहां से तो रात को जिया और रूही जो होते हैं वहीं पर ही होते हैं मतलब सोरे होते हैं लेकिन जिया जो होती है वो दूसरे रूम में होती है और रूही जो होती है वो दूसरे वाले रूम में होती है लेकिन रूही को तो निन्नी आ रही होती है क्योंकि उसे जिया की बड़ी याद आती है तो सुचने के बाद जिया के रूम की सेट जाती है और चुपकेस उसका गेट मतलब उसके रूम का गेट खुलती है और अंदर जाती है तो देखिए यहां पर तो जिया है ही नहीं अनुधता है तो जाती है तो जाती है तो जीअ के सबार है मजा करें इे उसकारफ के जाती है किसी अजनबी के कमरे में अतनी तो छाक नहीं किया करते हैं तो रुखी जो टे हो जवाब नहीं रेती तो जिया कहती है कि इतने अच्छे संसकारी घर की लड़की लगती है और किसी अच्नभी की घर में सोरी रूम में इतनी रात को तांटचा कर रहियो हम्......ET हो कोई कैसा भी हो सकता है किसे ने थुम्हासत कुछ कर दिया थो तो रूहि क्याती है कि मैं बस चट करने के मिलें आई थी तो जिय Means रहा हकर न टी कि यहां पर कोई है तो नहीं मेरे साथ कोई सो तो नहीं रह। यह चाह करने आई थी तो रूही कहती है नहीं नहीं वो बस मुझे करने है थी न तुम सुई हो या नहीं तो जी है कहती है मड़म अजनभी को कबसे आपको इतनी फिकर होने लग गई जो आप यह देखने आई है कि वो सुई है या नहीं तो रूही कहती है कि हटो मुझे जाने दो तो जिया उसका आत पकड़ लेती है और उससे अपनी क्लोस कर देती है और बोलती है कि आई अपनी मर्जी से हो पर जाओगी मेरी मर्जी से तो रूही कहती है बड़ी बित्तमीज किसम की है आप तो जिया कहती है कि मत्तमीज किसम की तो हूँ मगर ऐसी ही हूँ और किसी ने मुझसे कहा था कि मेरा करेक्टर कराब है तो अब उसे मेरा करेक्टर दिखा तो दू तो रूही कहती है कि मतलब किसी के साथ भी कुछ भी कर दोगी तो तो जिया कहती है कि यार तो मैं मालूम है मेरे साथ कुछ भी करने के लिए लोगों मरने मारने पर उतार हो है लोगों की लाइन लग ही रहती है मेरे पीछे इन फैक्ट जीया के पीछे तो लोग पागल है और जीया तुम्हारी एत्ने क्लोस है तुम कितने खुश किसमत हूनक तู रूए कहती है कि आप जैसे एक चैटरलस लोगों को किस इफ इसंद बिय्शा न तो चैटे है और छी दुम्हे था है किया कोई इस तो हम प्यार कर सकता है किया मैंने यह सोचा है कि जब तुम मेरे रूम में आई गई हो तो क्यों ना थोड़ा टाइम स्पैन कर लिया जाए तुम्हारे साथ तो रूभी कहती है कि नहीं नहीं आपको शोबानी लेता ना किसी के साथ ऐसे करना और वो भी किसी अजनभी के साथ तो रूभी कहती है कि जब अजनभीयों कोई हग है वो हमारे कमरे में कभी भी हद्धा के लो सकते है तो मेरा भी यह बनता है और वैसे भी मेरे रूम में आई हर चीज मेरी है और उसके साथ जो चाहें वो कर सकती हूँ जो मेरा दिल चाहेंगा वो करूँगी मुझे इसे के प तो… तू मेरी हुई अब तक आज के लिए है कि एफ analogy मैरी होती है बदो है वा अइससे निकल जाती है तो यह लड़की कितनी बडी नोटन खीपास आि जुझा साफसाफ ने जह सकती है जएकि मेरे पिना नीम दियाई यहाँ पर आकर इतना ड्रामा करती है तो उसके बाद जा जीया जो होती है वो पहर होती है और रुई भी, लेकिन फिरन सोने चलिया जुझा होती है तो रुई जो होती है वो बार जाती है कि तुम यही हैं तो झूज़来ती ना कि यह यहां क्या रफिय है तो वो बोलती नहीं है और वो सिभकी सुनती है तूरी केहती है कि यार मैजने क्यों ऐसे लग रहा है जैसे तुम यही पर हो मिरे सामने हो मिरे पास हो लेकिन नहीं क Sorry होगी तुम्हें कर दोहा हैं का और माँ करें कि दोटी हैं कि टहरा नहीं हुआ हों चौने कि ही हर भेतने नहीं हो राहिए रूही यार अगर ऐसा चलता रहाना तो यह हार जाएगी लेकिन मुझे हार जाना है पर मैं जिया के बेना नहीं रह सकती मुझे जिया के साथ जाना है जिया के पास जाना है उसके साथ सुना है यार मैं अब और नहीं सह सकती दूरी इतने दिनों गए मैं उससे बात नहीं करी उसे नहीं सा आ जाता जो है ये गेम खतम करते है यारब कल ही जिया से कह दूँगे कि में उसके बिना नहीं रह सकती नहीं रह सकती तो ऐसा ja या ऑज उसके बा旁बन अपने रूह में चली जाती है कि जोई जो भी हो सुना तो पड़ेगा तो जिया जो होती है न वो कुछ होती है और बोलते है कि जान यह ऐसा असी तो है जो मुझे तुम्हारे इतने करीब रखता है कि तुम्हारे अलाव मुझे कुछ और दिखता भी नहीं है और मुझे कल कर अंतसार है कल जब तुम मुझे से कहत होगी कि तुम मेरे बिना नहीं रह सकती है वो पल भी कितना खुश नसीब होगा ना सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में और देखते हैं कि रुई जो है बूजिया से कहती है कि वो उसके बिना नहीं रह सकती या फिर कल जो है वो रुई का मूड जेंज हो जाता है तो इसके लिए तो हमें देखना पड़ेगा जी नेक्स्ट एपिसोड तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में तो टाटा एं बाई बाई और प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो शेर कर दो यार प्लीज कर दो